नेक्स्ट है फॉर्डूप फॉर्डूप सबसे ज्यादा यूज में आने वारा लूप मैंने यहां लिखा टेम एस इंटीचर फॉर एक्वल टू बंटू पाइप इसका मतलब यह जो लूप चलेगा ना यह वन से लेकर पाइप ते चलेगा अपने अपने और बाइडिफॉ टू वन टू फाइव ऐडिफॉ एक्वल टू इसकी इनिशल वैल्यू वन से लेके पाइव इसकी पाइडिफॉ लूप चलेगा और अपने आप एक एक से इंक्रिमेंट करेगा इस लूप में अपने को इंक्रिमेंट करने की जरूरत नहीं है तो इसका आउटपुट वन टू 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 टैन चलेगा लोग और मैंने दिया यहां स्टेप फू का मतलब दो-दो से इंक्रिमेंट करेगा तो पहले आउटपुट आएगा वन पिर त्री पिर फिर फिर सेवन फिर नाइन जो मैंने यहां पर प्रिंट करवाया है और लूप का ये सैंक्स है और देखरम changing कभ़ारा किसे करता हो तो अपने कोयो स्टेत पर कितने कितने से इंक्रिमेंट करना है वो बताना पड़ेगा जैस Under sieht next इसके बाद अपन देखें इसको और नीचे प्रोग्राम अब मुझे अगर रिवर्स लूप चलाना हो तो अपन कैसे चलाएंगे for a equal to 5 to 1 अपने initial value जदा दिये तो step minus 1 इसका मतलब एक-एक से decrement होता तो पहले, a की value 5 पिर 4, 1 पिर 3, 2 पिर 1 5, 4, 3, 2, 1 तो आपको increment decrement loop के अंदर करने की जरुवर्त नहीं है अगर अपन step नहीं देते तो by default एक-एक से increment होता है और अगर step दिया हुआ है तो जो अपन ने उसमें दिया है उसके according increment या decrement होगा अब अगर मैंने लिखा for a equal to 1 to 10 तो यह 1 से लेकर 10 तक loop चलेगा और इसमें एक-एक से increment होगा लेकिन loop के अंदर भी मैंने क्या कर दिया a plus equal to 1 लिखा है तो सबसे पहले इसकी value 1 print होगा फिर a में 2 हो जाएगा फिर वापस उपड़ जाएगा तो by default एक से increment होता ही है तो a में 3 हो जाएगा फिर loop के अंदर मैंने increment किया हुआ है तो 4 हो गया फिर उपड़ जाएगा तो 5 हो जाएगा तो अगर मैंने for loop के अंदर increment कर दिया तो जो default increment होता है वो जो आपलाय हो गई होगा प्लस जो मैंने increment किया है वो भी आपलाय होगा तो by default एक-एक से increment होता है और एक-एक से increment मैंने लूप के अंदर कर दिया तो यह दो-दो से increment होके क्या print होगा 1, 3, 5, 7 और 9 अब next के साथ में अपन यहाँ पे variable का नाम लिख सकते हैं अपनी reference के लिए for a है तो यहाँ पे next के आजाएगा यह generally nested loop में काम में आता है मान लो बाहर वाला loop row का है अंदर वाला loop column का है तो जो अपन पहला next लगाएंगे उसके आगे call लिखेंगे दूसरे next के आगे row लिखेंगे जिससे जब अपन प्रोग्राम को पढ़ेंगे यह कोई और प्रोग्राम को पढ़ेगा तो उसको देख समझ में आ जाएगा कि यह next कौन से लूप का है रो वाले का है यह कॉलम वाले का है तो next के बाद अपन अपने चाहें तो वैरियेबल का नाम लिख सकते हैं और नहीं लिखेंगे तो भी कोई अलावा हुआ यह आप लोगों को ध्यान रखना है इसका मतलब यह है कि अगर मैं यहां पर देदू step 2 और अंदर भी देदू ए प्लस इक्वल टू हन तो दो से इंक्रिमेंट तो इज़े गया हो रहा है और एक से इस ज़े गया हो रहा है तो यह तीन-टीन से इंक्रिमेंट होगा next लुप जो है वो जनरली अरे के साथ में यूज़ना आता है आरे के first index से last index दूसरा तरीका क्या है for each पी इन k मतलब के में से एक एक value पी में आएगी तो सबसे पहले के की first value क्या है तू यह पी में आएगी और तू को अपने यह प्रिंट करवा दिया पिर अगली बार क्या होगा अपने आप array की second value किसमें आएगी P में इसको print करवा दिया आपने फिर अगली बार next value फिर अगली बार next value जब इस array की सारी values प्रोसेस हो जाएंगी तो ये loop अपने आप terminate हो जाएगा तो for each loop जो है वो अपने आप execute होता है array के first element से लेके last element तक for each तो आपको as it is लिखना है उसके बाद in भी as it is आएगा इसके बाद आएगा array का नाम और इसके पहले आएगा variable का नाम तो इस वाली array में से एक एक values variable में आएगी और उसको अपने प्रिंट करवा दिया अगर मैं चाहूँ हो तो उसका sum कर सकता हूँ sum equal to sum plus p उतर जो भी आपको processing करनी है वो कर सकते हैं तो for each लिखना है उसके बाद variable का नाम फिर in keyword है और फिर array का नाम और for each लूप भी end किससे होता है next से वैसे अपने कर चुक है वाइल लूप में एक चीज बता रहा हूं मैं आपको और मैंने लिखा dim a as integer equal to minus 5 minus 5 दिया और मैंने यहां while a दिते हैं तो अभी a की value minus 5 है तो यहां पर minus 5 प्रिंट हो जाए फिर a में एक से increment हो जाएगा तो minus 5 में एक से increment करेंगे minus 2 अगली बार minus 3 फिर minus 2 फिर minus 1 अब minus 1 प्रिंट करने के बाद a में क्या हो जाएगा 0 वापस उपड जाएगा while 0 जीरो जीरो आता ही यह loop terminate हो जाएगा तो अगर आपने condition में condition में जो expression दिया है उसका result boolean नहीं आ रहा है जैसे कि यहां पर मैंने while a दिया है एक टाइप का integer है तो उस case में यह loop तक चलेगा जब तक कि इस expression का result 0 नहीं आ जाएगा तो माइनस 5 से माइनस 1 तक लूप चलेगा और जैसे ही a में 0 आएगा while 0 आते ही यह loop terminate हो जाएगा नेसजाइड रुप मतलब अर्षार दूसरत तो अपने यूप के अंदर दूसरा लूप मतलब यह उसका है सारे रहत लेंग्विजी स्में और लूप सके है कि उस्कों क्या इंगा चिट्री में ने वाण या टूप को शर यह आगा जाता है अंदर देट मीन मैंने यहां कंडिशन दी डू वाइल के लेस्ट एकपल टू तू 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 इस तरह का जो लूप होता है इसको अब यह जो अंदर वारा लूप है डू वाइल इसके अंदर मैंने बी में इंक्रिमेंट किया है और यह जो लूप है यह इस वाले लूप का लूप एंड है जब कि यह जो डू वाइल बाहर वाला है इसका एंड कौन सा है यह वाला और इसके अंदर मैंने ए वैरियेबल में इंक्रिमेंट किया है तो इसका मतलब बाहर वाल इस तरह के लूप को अपन नेस्टेड लूप कहते हैं जितने लूप आपने ओपन किये हैं उतने आपको क्लोज भी करने हैं दू वाइल ये इसका एंड ये डू वाइल ये इसका एंड अगर मैं दो फॉर उपन कर लूँ तो मुझे दोनों के नेक्स लग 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 लगाने पड़ेंगे अगर मैं इस केस में ये लूप कीवर्ड यहां से हटा दूँगा तो कंपाइल करने पे एरर आएगा तो vb.net में जो जो भी ओपन किया जाता है जैसे ये को ओपन करते हैं तो end इफ होता है सारे लूप्स की क्लोजिंग होती है select case and select send होता है module and module send होता है ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है तो इस तरह से अपन किसी भी एक लूप में दूसरा लूप प्लेस कड़ सकते हैं अपनी requirements के according vb.net में भी तक अपने कितने लूप पड़े हैं पहला while loop दूसरा do while loop तीसरा do loop while चौथा loop do until पांचवा do loop until छटा for और सात्वा for each तो सात लूप होता है total vb.net के अंतर अगर एक्जाम में question आता है तो आपको ये सात लूप समखा नहीं है इसमें से दो तो post-tested होता है एक तो do loop while और do loop until और बाकी सारे pre-tested होता है अभी तक अपने variable declare कि अब constants को कैसे यूज किया जबा है constant जिनकी value change नहीं सकती है constant declare करने के लिए मैंने यहां लिखा const 5 equal to 3.1417 इसको मैंने print करवा लिया इसका मैंने data type नहीं दिया तो जो मैंने value दिया है उसके according उसका data type हो जाए फिर मैंने लिखा const x as integer equal to 10.51 अब 10.51 तो integer में आनी सकता तो यह अपने आप उसको round करके क्या कर लेगा 11 const city as string equal to ajmer अब की बार जो मैंने constant declare किया है city उसका नाम है string उसका data type है ajmer उसकी value इसको print करवाएंगे तो ajmer print होगा अब जो मैंने x नाम का constant declare किया था उसमें मैं अगर value assign करने की कोशिश करूँआ जैसे अभी तो मैंने इसको comment बनाया अगर मैं इसको value assign करने की कोशिश करूँआ तो message आएगा compile time error constants cannot be the target of assignment const w equal to kite यह constant declare किया इसका data type नहीं दिया इसमें kite value assign हो जाएगा constant को declare करते हुए initial value देना जरूरी है मतलब अगर मैं यह initial value नहीं दुनपा तो compile time error आएगा तो const statement का use करके constant declare होते हैं constant को initialize करना compulsory है constant को initialize करने के पाद आप उसको use कर सकते हो लेकिन उसकी value change नहीं कर सकते हैं constant को declare करते हुए data type देना compulsory नहीं है अग लेकिन अगर data type दिया है तो उसमें कुसी type की value ही assign हो सकती है then go to statement go to statement का क्या use है go to statement का use करके अपन क्या कर सकते हैं program के control को specific location location मतलब label पर transfer कर सकते हैं तो इसका मतलब यह है कि अपन इसका use करके loop जैसा कुछ implement कर सकते हैं जैसे अब मुझे क्या करना है user से कुछ numbers का input लेना है और उनका sum करना है कब तक sum करना है जब तक की user number में 0 नहीं देते हैं तो मैंने यहां पर एक sum variable declare किया long type का एक num variable declare किया integer type एक मैंने label बनाया user input column कि मैंने label define किया और एक label define किया हुआ यहां show result अब मुझे क्या करना है integers का input लेना है console.write enter an integer यह message आएगा num equal to console.feedline यह user से number का input देगा मान लो user ने पहला number दिया 3 तो number में 0 तो है नहीं इस if में तो जाएगा नहीं और sum के अंदर number को add कर देगा तो sum में क्या हो जाएगा 0 प्लस 3 मतलब 3 फिर go to user input वापस कहां जाएगा user input पे मतलब यहां यहां वापस user से number का input लेगा और उसको sum में add कर देगा मान लो user ने दिया 5 तो sum में क्या हो जाएगा 3 प्लस 5 मतलब 8 फिर यह वापस क्या होगा go to user input वापस यहां जाएगा वापस number का input लेगा अब की बार user ने दिया 2 तो sum में हो जाएगा 10 sum में 10 होने के बाद में क्या होगा यह वापस उपर जाएगा user input पे अब user ने दिया मानलो 0 0 enter करते ही यह condition tool if num equal to 0 then go to show result तो मतलब यह show result पे आएगा sum को show करेगा और फिर end sum मतलब main end हो जाएगा तो यहां पे अपन ने बिना loop का use किये go to का use करते हुए loop को implement किया है कि जब तक user number में 0 नहीं दे दे तब तक यह चलता रहे number का input लेता रहे और जैसे user 0 enter करे वैसे ही यह show result नाम के label पे आए और उसके नीचे का code execute करे जो अपने case में sum को show करना है यह जो label अपन देते हैं label का नाम जैसे user input यह show result वो unique होना चाहिए मतलब दो labels के same name नहीं हो सकते हैं अब अपन assignment देखें 5 numbers का input लेना है आपको loop में array use नहीं करनी है array तो मैंने भी करवाई भी नहीं है और उसमें से maximum even integer ने करना है user ने अगर number दिये 10, 7, 11, 4 और 16 तो maximum even integer कौन सा है 16 वो आ जाना चाहिए output में assignment 5 numbers का input लेना है आपको loop के अंदर और odd integers का sum करना है even integers का average तो मान लो या 5 number दिये user ने 10, 7, 11, 4 और 16 तो मुझे odd का तो sum करना है तो odd कौन-कौन से है 11 और 7 तो मतलब 18 तो आगया sum और even का average करना है तो 16, 4 20 और 10, 30 30 even numbers का sum है तीन even number है तो average के आएगा 10 9 10 10 10 11